नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं दुल्हन बनने वाली हैं तो अपनाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं अगर आप दुल्हन बनने वाली हैं तो अपनाएं ये टिप्स, मिलेगी आपको परफेक्ट बॉडी शेप। यह है आज की जानकारी आप सभी के लिए। हर लड़की की तमन्ना होती है कि वह अपनी शादी में सबसे खूबसूरत नजर आए। इसके लिए चाहे उसे कुछ भी करना पड़े, लड़कियां करती हैं, लेकिन कई बार मोटापे और अन्य कारणों की वजह से ये इच्छा पूरी नहीं हो पाती है। आज हम आपको कुछ ऐसे ही टिप्स बता रहे हैं जिनसे आप एक अच्छे फिगर के साथ साथ अच्छी सेहत भी पा सकती हैं। चेहरे का रखें ख्याल। जी हाँ, त्वचा और खासकर अपने चेहरे की देखभाल के लिए अपनी ब्यूटिशियन से मिलती रहें या घर पर बुलाकर उससे त्वचा की देखभाल के लिए ज़रूरी उपचार करवाएं। इस तरह से शादी का दिन आने तक आपकी त्वचा काफ़ी स्वस्थ, सुंदर हुई और आकर्षक हो जाएगी। फेशियल के साथ बॉडी स्पा और ayurvedic मसाज करवाएं, इससे त्वचा को ताजगी और शरीर को नई स्फूर्ति मिलेगी। आप सुंदर दिखने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों को भी अपना सकती हैं। त्वचा को ठीक से साफ करें। इसे साफ करने के बाद टोन करें और फिर इसे किसी अच्छे से मॉइस्चराइजर से मॉइस्चराइज्ड करें। कहीं भी बाहर निकलने से पहले सन ब्लॉक का इस्तेमाल करें। जी हाँ, स्किन केयर के लिए विटामिन सी सीरम का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। विटामिन सी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो त्वचा को जवां बनाए रखते हैं। सूर्य की हानिकारक किरणों से भी यह त्वचा का बचाव करते हैं। आइए जानते हैं और तरीकों के बारे में। कुछ समय पहले से ही संतुलित डाइट लेना शुरू कर दें। आप चाहें तो इसके लिए किसी हेल्थ एक्सपर्ट से भी राय ले सकती हैं। अपने आहार में हर प्रकार के खाद्य पदार्थों को शामिल करें ताकि आपको सभी ज़रूरी पोषक तत्व प्राप्त हो सके। आपके भोजन में दूध, पनीर, हरी सब्जियां, मौसमी फल इत्यादि जरूर शामिल हों, ये ध्यान रखें। अपनी सुविधा के लिए आप प्रतिदिन ग्रहण करने वाले भोजन के लिए एक डायरी भी बना सकती हैं। प्रतिदिन सुबह और शाम के समय थोड़ी देर व्यायाम करें। हालांकि इस दौरान इस बात का विशेष ख्याल रखें कि उतनी ही देर एक्सरसाइज करें जितनी देर आप बिना तनाव और परेशानी के कर सकती हों। थोड़ी सी दूरी के लिए निजी वाहन या सार्वजनिक वाहन का प्रयोग करने की बजाय पैदल चलें। इससे शरीर के लिए आवश्यक व्यायाम भी हो जाता है। विशेषज्ञों का कहना है कि दिन भर में कुछ देर पैदल चलने से दिमाग को भी राहत मिल जाती है। होंठों को चमकदार बनाने के लिए इन पर प्रतिदिन लिप बाम या पेट्रोलियम जेली लगाना न भूलें। इससे होंठ नर्म रहेंगे और उनमें चमक बनी रहेगी। बालों में निखार लाने के लिए समय समय पर उनकी मालिश करें। बालों की सफाई के लिए माइल्ड या हर्बल शैम्पू का इस्तेमाल करें। इसके साथ कंडीशनर का प्रयोग अवश्य करें। अगर आप अपने बालों को नया लुक देना चाहती हैं तो किसी अच्छे हेयर एक्सपर्ट से परामर्श कर सकते हैं। अगर आपके बालों में रूसी है या सिर की त्वचा में कोई समस्या है तो समय रहते इसका उपचार जरूर करवाएं।
त्वचा की सफाई के लिए प्राकृतिक उपायों को अपनाएं, इससे त्वचा में चमक आएगी। प्रतिदिन स्नान करने से पहले अलग अलग प्रकार के उबटन और लेप का प्रयोग करें। अपनी त्वचा के मुताबिक फेस मास्क का प्रयोग करें ताकि आप इसका लाभ उठा सकें। प्रतिदिन सात से आठ घंटे की नींद बहुत ज़रूरी होती है। पर्याप्त नींद लेने से न केवल आप तनाव मुक्त रहेंगी बल्कि आपके चेहरे पर भी चमक दिखाई देगी। विशेषज्ञों का कहना है कि पर्याप्त नींद लेने से त्वचा में एक अलग चमक आती है। त्वचा की साफ सफाई के लिए अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स ही खरीदने चाहिए ताकि त्वचा को किसी भी प्रकार का नुकसान न हो। आपके मेकअप बॉक्स में face wash, toner, day cream, night cream, body lotion, makeup remover, face and body scrub इत्यादि जरूर होने चाहिए। हाथों और पैरों के नाखूनों पर भी विशेष ध्यान देना चाहिए। हाथ पैर धोने के बाद मॉइस्चराइजर लगाना नहीं भूलना चाहिए। आप चाहें तो नाखूनों में निखार लाने के लिए किसी चिकित्सक के परामर्श करके विटामिन्स की गोलियां भी ले सकते हैं। प्रतिदिन थोड़ी देर मेडिटेशन जरूर करें, इससे तनाव दूर रहेगा और चेहरे पर चमक भी आएगी। मेडिटेशन आपके सोचने और समझने की शक्ति भी बढ़ा देता है। आंखों को आराम देने के लिए उन पर खीरे और कच्चे आलू के टुकड़े भी रख सकते हैं। आप चाहें तो बाजार से आई मास्क भी खरीद कर प्रयोग कर सकती हैं। प्रतिदिन हर दो तीन घंटे बाद त्वचा पर सनस्क्रीन क्रीम या लोशन का प्रयोग अवश्य करें, इससे त्वचा में चमक बनी रहती है। दिन भर में कम से कम सात से आठ गिलास पानी अवश्य पिएं, इससे शरीर के हानिकारक तत्व बाहर निकल जाते हैं और त्वचा में चमक आती है। पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से त्वचा में नमी बनी रहती है। कोहनी और एड़ियों की सफाई पर विशेष ध्यान दें, इस पर मैल की परत जमने न पाए, नहीं तो गंदे दिखेंगे। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।